Start our value education. Value education में chapter number four. Name of the chapter is story time. Story time means story time means आपको स्टोरी, चलो हम स्टोरी बोलेंगे, ओके? जैसे कि हमारा लेक्चर भी होता है तो हम क्या करते हैं, स्टोरी टेल करते हैं, स्टोरी बोलते हैं, वैसे ही, ओके? तो फर्स्ट पिक्चर है, आपको एक्सप्लेन करना है। तो हम क्या करेंगे, हम फर्स्ट चैप्टर को एक्सप्लेन करेंगे, सॉरी फर्स्ट पेज को। तो क्या है story number one? Story number one क्या है? तो this pictures tell us a story. ये पिक्चर है वो हमें स्टोरी बताता है, tell us a story. Look at them carefully, इसको केयरफुली एकदम ध्यान से देखना है। लुक एट देम, इसको ध्यान से देखना है। Then say the story loud, then बाद में आपको स्टोरी को बड़ी आवाज में बोलना है, ओके, लाउडली बोलना है। जैसे कि हम कभी भी स्टोरी बोलते हैं, स्टोरी कैसे बोलनी है, लाउडली बोलनी है, ओके बच्चा पार्टी। तो क्या करना है, तो यहाँ पे नीचे भी दिया है, देखो ऐसा बोला है नीचे भी, have you seen people throwing litter on the road, have you seen people throwing litter on the road. आप लोगों ने क्या, आप लोगों ने थ्रोविंग, थ्रोविंग मतलब क्या होता है, चलो मुझे कौन बताएगा थ्रोविंग मीन्स क्या होगा? तो थ्रोविंग मीन्स होता है कुछ भी कचरा हम डालते हैं, ऐसे थ्रो करते हैं। देखो देखो जैसे फोर व्हील में से ये लोग यहाँ पे कचरा फेंक रहे हैं, कचरा थ्रो कर रहा है, ओके। तो कुछ भी कूड़ा है, कचरा है, हम उसको कचरा भी बोलते हैं, कूड़ा भी बोलते हैं। तो क्या आप लोगों ने कभी रोड पे ऐसे पीपल को थ्रो करते, कूड़ा, लीटर, लीटर मतलब कोई भी कचरा, कचरा डालते हुए, कचरा फेंकते हुए देखा है? तो आपको मुझे आंसर देना है। चलो, आप लोगों ने कभी ऐसा देखा है? तो अगर आप लोगों ने देखा है तो आपको बोलना है से यस, मतलब आपको यस बोलना है। चलो आप मुझे बताएंगे आप लोगों ने कभी देखा है? तो यस, हम लोगों ने कितने सारे टाइम पे देखा है। कभी कभी देखो जैसे ऐसे फोर व्हील पे जा रहा है तो ये कोई यहाँ पे पीपल है जिसने यहाँ पे कचरा डाला है, ये पैकेट है, ये बोतल है, पानी की जो बोतल होती है वो है।
वो देखा है। देखो ये जो गर्ल है उसके पापा के साथ, उसने क्या देखा यहाँ पे? ये कार में से यहाँ पे कूड़ा फेंकते हुए देखा, ओके, कचरा फेंकते हुए देखा। तो फिर देखो अब हमने कभी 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 देखा है कहीं पे आप लोगों ने? तो हाँ, हमने तो कितने सारी जगह पे देखा है। जैसे कि हम कभी फेयर पे जाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे डस्टबिन होती है, फिर भी हम लोगों ने कुछ अगर आइसक्रीम खाई है या फिर कैंडी खाई है या फिर हम कुछ भी खाते हैं, आइसक्रीम खाया है, तो वो सब हम खाते हैं, तो हम हमें इतना पता होना चाहिए कि हम डस्टबिन में डालें, उसका जो कचरा होता है, उसका जो पैकेट होता है, वो हम डस्टबिन पे डालें। वहाँ पे इतनी सारी डस्टबिन होती है, फिर भी हम उसका यूज़ नहीं करते। तो हमें क्या करना है, हमें डस्टबिन में ही हमारा कचरा डालना है। तो हम लोगों ने कितने सारे ऐसे भी लोग होते हैं जो वहाँ पे डस्टबिन होते हैं फिर भी वो नीचे डाल देते हैं, तो आप लोगों ने देखा है ना वहाँ पे। फिर फिर हम कहीं पे भी लाइक हम गार्डन में गए हैं तो गार्डन में वहाँ पे कुछ मम्मी ने पैकेट ले दिए हैं तो वहाँ पे पैकेट खाते हैं, फिर कचरा वहीं के वहीं डाल देते हैं। तो ऐसा करना नहीं है, ये बच्चा गलत बात है। आप लोगों ने ऐसा अगर देखा है तो आपको क्या करना है, तो आपको वो कचरा डाल के उसी के सामने ही डस्टबिन में डालना है। तो क्या होगा, तो वो सामने वाले को पता भी चले कि ये जो कचरा है वो नीचे नहीं डालना है और कहाँ पे डालना है, डस्टबिन पे। ओके, आप तो छोटे छोटे हो तो आप तो ऐसे क्या करते हो, आप कभी भी ऐसे देखते हो कि कचरा उन लोगों ने नीचे डाला है तो हम उठा के डस्टबिन में डाल देंगे। ओके, तो हमारी जो सिटी है, हमारे आजू बाजू जो रहते हैं लोग, उसके लिए ये अच्छा होगा, क्योंकि ये यहाँ पे हम अगर कचरा करेंगे तो हमें ही गंदा होगा ना। लाइक हमने देखो यहाँ पे रोड पे कचरा डाला है तो फिर क्या होगा, तो यहाँ से ये ट्रक जाएगी, यहाँ से कोई लोग जाएंगे, तो यहाँ पे कचरा तो वो वही के वही रहेगा, या फिर यहाँ से यहाँ जाएगा, यहाँ से यहाँ, तो कितना कचरा ज़्यादा हो जाएगा। ओके, ये प्लास्टिक की बोतल है तो अगर कोई साइकिल वाला चल रहा है, बाइसिकल लेके ऐसे जा रहा है, तो ये जो बोतल है उसके ऊपर वो चलेगा तो क्या हो जाएगा, तो वो गिर जाएगा ना बच्चा। ओके, तो ऐसे ध्यान रखना है, कचरा कहीं पे नीचे डालना नहीं है। ओके, फिर देखो आप लोगों को ये भी देखना है, Where should we throw litter, हम कहाँ पे कचरे को डालेंगे। तो ये देखो ये गर्ल है, वो कितनी अच्छी बात है कि वहाँ पे कचरा था तो ये बोतल है, प्लास्टिक की बोतल, वो उठाती है, फिर यहाँ पे डस्टबिन में डाल। देखो डस्टबिन होती है ग्रीन कलर की और यहाँ पे लिखा है यूज मी, यूज मी मतलब मेरा यूज करो, मुझे यूज करो। कैसे, तो कुछ भी कचरा है वो किस में डालना है, ऑलवेज डस्टबिन पे। ओके, हम क्लास में भी करते हैं ना, क्लास में भी मैम ऐसी मैनर सिखाते हैं ना आपको, कहाँ पे डालना है कचरा, तो मैम सिखाते हैं। अगर आप लोगों ने पेंसिल शार्प की है तो जो वो जो कचरा होता है वो कहाँ पे डालना है, डस्टबिन पे। ओके, फिर अगर आपसे कुछ गिर ग, कुछ गंदा हो गया है, ले क्योंकि आप क्या लेके आए हो, नाश्ते में कुछ ऐसा लेके आए हो जो आपसे गिर जाता है, लाइक वेफर है तो आप वेफर आप लेके आते हो तो वो थोड़ी सी गिर गई है, तो आप क्या करना है, उठा के आप कहाँ पे डालते हो, डस्टबिन में। ओके, तो ऐसी छोटी छोटी मैनर्स आप लोगों ने सीखी ही होती है, हम क्लास में ऐसे सीखते ही है। तो क्या करना है, हम ऐसे जो क्लास में सीखते हैं वो यहाँ पे अप्लाई भी करना है। कभी भी मैम आपको कितनी बार ऐसा सिखाते हैं ना कि पेंसिल आप कभी भी शार्प करो तो कहाँ पे डालनी है, डस्टबिन पे। तो आप वो क्लास में तो आप यूज़ करते ही हो, क्लास में तो आप मैम की बात सुनते ही हो, तो फिर बाहर पे भी ऐसी बात सुननी है। ओके, तो हम लोगों ने वो स्टोरी स्टोरी नंबर वन में से क्या सीखा, तो स्टोरी नंबर वन में से ऐसा सीखा कि don't throw litter here and there. आपको कभी भी कोई भी कचरा है, लिटर मीन्स कचरा, कभी कूड़ा है कचरा है, वो यहाँ और वहाँ फेंकना नहीं है, डोंट थ्रो, नहीं फेंकना है। फिर use a dustbin, please take care, dustbin का यूज़ करना है और वो ध्यान रखना है, please take care, take care means ध्यान रखना है। ओके, आपको वो ध्यान में लेना है। तो फिर आपको स्टोरी नंबर वन में से क्या सीखने को मिला? स्टोरी नंबर वन में से हम लोगों ने सीखा कि कभी भी कोई भी कचरा है वो यहाँ पे और वहाँ पे गिराना नहीं है, कहीं पे थ्रो ऐसे नहीं करना है। एंड क्या यूज़ करना है, यूज़ अ डस्टबिन, डस्टबिन का यूज़ करना है। Okay, story number second two, चलो स्टोरी नंबर टू ऐसी है, यहाँ पे क्यू है, क्यू मीन्स लाइन है, यहाँ पे क्यू है और यहाँ पे गर्ल है, वो उसकी वॉच में देख रही है। ओके, फिर क्या करना है, फिर यहाँ पे सेकेंड पिक्चर है वो ऐसा दिया है कि वो जो लेडी थी या फिर गर्ल है, लेडी है, वो आगे जाती है। ओके, सीधा ही यहाँ पे क्यू है, सब ऐसे क्यू पे खड़े हैं, मतलब लाइन पे खड़े हैं, सब ऐसे ही वहाँ पे लाइन में खड़े हैं और ये लेडी है वो बीच में से ऐसे यहाँ पे जाती है। देखो फिर वो क्या बोल रही है, सॉरी यहाँ पे क्या क्वेश्चन दिया है, what is the girl with the watch doing, वो जो घड़ी वाली लड़की है वो क्या कर रही है, ऐसा आपको बोला है। What is the girl with the watch doing, वो वो जो घड़ी वाली वॉच, सॉरी घड़ी वाली लड़की है वो क्या कर रही है, देखो वो क्या कर रही है। तो वो जो क्यू है वहाँ पे खड़ी थी, फिर उसमें से वो यहाँ पे ऐसे बीच में से जाने की ट्राई कर रही है। फिर थर्ड पिक्चर है वो ऐसा दिया है यहाँ पे जो कोई एक दूसरी लेडी है वो ऐसे कुछ लाइन दिखा रही है, कुछ फिंगर दिखा रही है। अब क्या दिखा रही है, क्वेश्चन है। What do you think the other girl is telling her? Why are queues important? आपको ऐसा बोला है कि आप देखो यहाँ पे what do you think the other girl is telling her, आपको क्या लगता है दूसरी लड़की ने उसको क्या बोल रहा होगा, क्या बोल रही होगी? Why are queues important? क्यू महत्वपूर्ण है ये कतारे, कतारे मीन्स लाइन, क्यों ऐसी लाइन इंपॉर्टेंट है, क्यों ऐसी क्यूज इंपॉर्टेंट है? चलो मुझे कौन बताएगा। अगर हम मूवी देखने गए हैं तो वहाँ पे इतनी सारी बड़ी लाइन है, क्यू है, वहाँ पे क्यू पे पापा खड़े हैं। आप बोल रहे हो कि पापा स्पीड करो स्पीड करो, तो भी पापा क्यू में ही खड़े हैं, क्योंकि देखो यहाँ पे ऐसी कतार है, वहाँ पे देखो ये लेडी है वो बीच में से जा रही। कभी भी आप कहीं पे भी लाइन में होते हो बीच में से ऐसे जाना होता है? नो, it's wrong. हम ऐसे बीच में से जा सकते नहीं है। क्यों ऐसा करना नहीं है? क्योंकि देखो लाइन होती है तो लाइन में सब वहाँ पे इंतज़ार ही कर रहे हैं कि वहाँ पे ये जो आ, कुछ भी हम टिकट बारी होती है, कुछ भी होता है तो हम ऐसे लेते हैं वहाँ पे, ओके। तो सब यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हैं, सब लाइन पे है। कोई थोड़ा सा जल्दी आ गया है तो वो आगे है, थोड़ा सा हम भी लेट आते हैं तो पीछे होते हैं। ऐसे लाइन आगे जाती जाती है, आगे जाती जाती है, वैसे वैसे टर्न आता है। जैसे हम क्लास में भी ऐसा होता है कि अगर हम कभी भी प्ले एरिया पे जाते हैं या फिर गार्डन में जाते हैं, लाइब्रेरी में जाते हैं, तो क्या करते हैं हम लाइन में जाते हैं। और लाइन कैसे बनती है तो बेंच वाइज होती है, जैसे कि first bench, second bench, third bench, वैसे पूरी हम मैं मैं में से बोलते हैं फर्स्ट बेंच, तो फर्स्ट बेंच वाले बच्चे निकलते हैं और वो ऐसे लाइन बनाते हैं। फिर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, ऐसे पूरी की पूरी लाइन बन जाती है। फिर देखो जो आगे वाले बच्चे होंगे वो पहले गार्डन में पहुंचेंगे, ओके। कभी भी आप बीच में से आगे चले जाते हो, नहीं, हम ऐसा करना भी नहीं है, हम ऐसे आगे बीच में से जा सकते नहीं है, ओके। तो जो लाइन है, लाइन में ही प्रॉपर चलना है, ओके। तो ये लेडी है वो बीच में से ऐसे आ गई है, तो वो जो आगे वाली लेडी थी ना उसने देखो वो ऐसे बोल रही है कि यहाँ पे आप बीच में ऐसे आ सकते नहीं है, ये तो रॉन्ग ही है ना, हम ऐसे बीच में से आ सकते तो नहीं ही है, ओके। तो हमें क्या करना है, और फिर हम कभी भी बस में जाते हैं, बस में हमें ट्रैवल करना है तो हम क्या करते हैं कि बस में भी हम ऐसा ही करते हैं। तो बस में भी आपको ध्यान रखना है, लाइन वाइज जाना है, थोड़ा सा स्लोली, लाइक टू मिनट लगेगी लाइन में हम अगर हम जाएंगे ना, तो ऐसे बीच में से जाएंगे तो हम धक्का मुक्की कर देते हैं, एक दूसरे को लग जाता है। उससे अच्छा है कि लाइन ही फॉलो करें हम, यस। तो क्या ध्यान रखना है, तो don't rush and push from a queue. हमें कभी भी क्यू है, कभी भी लाइन है, उसमें रश एकदम ज़्यादातर लोग ऐसे नहीं आने चाहिए और ऐसे पुश नहीं करना है, धक्का नहीं लगाना है। जैसे कि हम वॉशरूम पे जाते हो तो कोई कोई जो बॉयज़ है ना वो ज़्यादा ऐसा करते हैं, एक दूसरे को पुश करते रहते हैं। ऐसा करना नहीं है। हमें कभी भी हम लाइन में जाते हैं तो एक दूसरे को धक्का लगाना नहीं है। क्या हो जाता है, देखो आप क्यू पे जा रहे हो, फिर स्टेयरकेस पे होते हो आप, तो स्टेयरकेस में से आप अगर एक के ने भी धक्का लगा तो पूरे ऊपर स्टेयरकेस में से नीचे आओगे, क्या हो जाएगा, आपको कितना सारी चोट आएगी। ओके, तो वो ध्यान रखना है, कभी भी क्यू में हो आप धक्का लगाना नहीं है, डोंट पुश अदर. फिर क्या करना है, it's much easier for me and you, ये मेरे लिए और आपके लिए सबके लिए अच्छा है। क्या अच्छा है कि लाइन में जाए, क्यू पे जाए। ओके, ये सबके लिए अच्छा है कि हम लाइन में जाए, हम कभी भी क्या रश ना करें, बहुत ज़्यादा वहाँ पे एकदम ना आ जाए। जैसे कि ये गर्ल है, देखो वो बीच में आई तो ये लेडी है उसको डांट रही है, फिर ये ये जो है कोई भी कोई भी जेंट्स है तो वो जेंट वहाँ पे देख रहा है। ओके, कोई भी जेंटलमैन है वो वहाँ पे देख रहा है कि ऐसा नहीं करना है, तो सबका टाइम वेस्ट होता है। देखो यहाँ पे ये तीन और चार का टाइम वेस्ट हुआ, उससे अच्छा है हम लाइन में ही पीछे खड़े रह जाए। ओके, तो हमें ये स्टोरी में से क्या सीखने को मिला कि हमें कभी भी don't rush and push from a queue, queue में से कभी भी ऐसे क्या नहीं करना है, रश एंड पुश नहीं करना है। और it's much it's much easier for me and you, ये बहुत ही ईजी है लाइन फॉलो करना। ओके, तो ये बहुत ही ईजी है। हम लोगों ने आज टू स्टोरी की कि कभी भी हमें क्या नहीं करना है, don't throw litter here and there, हमें कभी भी कचरा इधर उधर नहीं फेंकना है और यूज डस्टबिन, डस्टबिन का यूज़ करना है। और क्या स्टोरी टू में सीखा, तो स्टोरी टू में हम लोगों ने स्टोरी टू में ऐसा सीखा कि हमें कभी भी कभी भी क्या नहीं करना है, एक दूसरे को पुश नहीं करना है फ्रॉम अ क्यू। क्यू पे हमें कभी भी एक दूसरे को पुश नहीं करना है। And it's much easier for me and you, और ये बहुत ही इजी है क्यू यूज़ करना। ओके।